कि शुप्रभात कि प्रीवच्चों कि पिछले क्लास में श्रेसर भेने और भेडिये के अंतरगत पाठगत बातों से आपको अगद गराया था आज पुना पाठ को निमित कहते हुए पाठ के जो मौलिक विजार है उसको आपके सामने पृस्तुत किया जा रहा है पिछले क्ल कि जो भेडिया है संत का रूम धारान करकर करके वाए भेश भूशा से वह परिमाजित है उसके आचण ही संत की भाती है लेकिन क्या यह अथात में यह भाव और भंडिमा अस्थाई रूप से रह पाएंगे इसका उत्तर होगा नहीं आगे की बात को हम नेमित कहते हैं उध इस संत के दर्शन के लिए जिसकी चर्चा पुढ़े स्यार ने पहणा रही है ने ऐसी चर्चा की चेटा करकी वाव संतिका विशार होगा उनके तो जो वक्तब्य है विशार है उसको सुनकरके आप लाभानीत हूंगे इस पर कासे इन बातों को सुनने के लिए संत के विच विए उनका जिन्दाबात कर्मारा लगाते हुए उनको अतनिक उत्साही मनाने का प्रयास करते हैं तिकुछी प्रकार से यहां पर भी उस संद्ध की जयकारा लगाते हुए चारो जो सिया हो थे उन भेडों के जुन के पास आ गया है। बुडे सियानने का जो से संभ गड़ी कि जैबोली भेडों में पहले से यहां कि धियानों की, अजित आप कभी सभार उश्तानी में जाएंगे. तो जिस पॉर्टी यह दो जिन्दावार केरना और उस प्रकार से गोरे सियाने संविश्जी हुआए की जैद्भणी?? पूरे के पूरे वाताव्रण को जैघोस से परिवाज दिखें दिया अच्छा लगने लेगा भेड़ों ने देखा तो यह बोली अरे भागो यह भेडिया है जब पहले बार यहां भागो यह तो भेडिया है अपना भेशुचा बदल करके आया हुआ है नहीं इसलिए भागन की बाद भेड़ों में की तो अब भय मत करो भेडिया राजा संत्त वह गए है उन्होंने हिंसा बिल्कुल छोड़ दी है वास्तों में बुढ़ा जो स्यार था उनको संबोधित कहते विल कहा कि भाईवों बहनो आप भय मत किजिए जर्ण मत किजिए आज वास्तों में और एक सतकर्म के लिए प्रुपकार के लिए दया के लिए कर्णा के लिए जाने जा रहे हैं इसलिए आपको डरने के और सक्ता में नहीं है उनका हिदर परिवतन हो गया है वे आज साथ दूनों से खास खा रहे हैं रात दिन भगवान के भजन और प्रुपकार में लगे र प्रविति का परित्याकर्शा का हाई जीवन्यापन करने में सल्लक हो गया है आप सोचो साथ दिम्हों में निखास खा करके जीवन्यापन किया जाद दिन भग्वान के भजन में लगे वे रहते हैं प्रुबकार दया क्रोना प्रेम इनका अपना मुख मौलिक शवदावली बन गई है अपने जीवन में जीवन जीव मात की शिवा अरपित कह दिया है अब जो भी जीव है उनके लिए इनका उनका सिवा करना ही इनका एक धर्म बन गया है ऐसा उसनी आपके और किसी का दिल नहीं तुकाते किसी का रूम नहीं जोते रूम आपको पहले वे जी लिए उनको माल देते पर प्रत्रीजी करते यांग देते हैं उन चीजों को याद करें के कापी दुखीत होते हैं, अंतर मन से दुख बढ़ जाते हैं, कभी-कभी उनके आंचों में आशो की अधल धारा प्रवाइत होने लगते हैं, उनकी अपनी वेडिया जाती ने दो अच्छा चाल आप पर गिये हैं, उनके गड़िया संत का मधा अपने आपने अस्थापित किया है, वह अनुकर्णिये हैं, यह जानते हैं, इन धियोनों पर बहुत बड़े अध्याचार में हैं, उस अध्याचार का प्रवाइचित कैसे हो, कैसे उससी से निजाद पया जाए, इसकी पूरी विवस्था इनके मन में आ गई है, आज सवे अब वे स्रवस्था त्याग चुके हैं, अब आप उनसे भाय मत करें, उन्हें अपना भाई संधे, सब मिलकर बोलो संत भेडिया की जै, बहुत अच्छा संभूधन इनका रहा, किसका बुढे सियार का उन्हें प्रभावित किया, और उन्हें अस्पस्तूप से इस बात का प्लमान दिया, कि अब इनके मन में आपके प्रति बयार रहना प्रेम मात रह गया है, जो बातें पहले हुई थी, उसको आप बुल जाओ, अज सुबह की बात है, भेड़िये, भेड़के एक बच्चा को पैल में काटा रह गया था, उन्हें अपने दातों से निकाला दातो उसे, जो दात कुईूता का परिचायक था, रग्त मांस खाने का धोतक था, आज उन्हें दातों से कांट निकाल करकर करके, और उन्हें पूरी सुष्ट कहने की कोशिश की, लेकिन जब उसकी मित्र हो गई, उस मांस को खाया नहीं, बलके अन्तिष्ट ही क्रिया करकर करके, एक यसस्वी बनने का काली किया, इसलिए अब इसमें आपको अविश्वास का भाव करापी नहीं हाना चाहिए, सच्चाई बात तो यह है, कि संत भीडिया, वास्तों में पूर्ण उसे संत हो गए है, उनकी अन्तिष्टी किया के पहचार, अपना वे सब उस प्रकार के जो अब उनके प्रति जो मायने की जो प्रकिति और प्रकिति थी, उसका विए सब कुछ त्यार के चुके है, अब आप उनसे भाय बत करें, उन्हें अपना भाई सकीए, और सब बिलकर भोलो भेडिया संतिकी निचे, तो आज है इतना ही क्लास को में मिट कहें कि प्रण बिलने